तो बहुत बहुत साथ आपका दिखरे रोज प्रेड़ाइकिंग कोर्स है और मैं एंड देवकर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं थ्री वे हैंड्स के बारे में तो चलिए जानते हैं यह थ्री वे हैंड्स कैसे वर्क करता है तो एक यह आपको picture दिख रही होगी एपने screen पर तो यहां आपको एक server और एक client दिख जाते है अभी दोनों की statement क्या है closed तो अभी क्या होगा सबसे पहले जो आपका client है वो gredit करेगा server के लिए तो server क्या करेगा अपने उसमें create करेगा tcb open tcb create करेगा जिसे हम कहते हैं transmission connection block को create करेगा ताकि वो receive कर सके synchronize package को तो इसके बाद क्या होगा वो wait करेगा client के लिए फिर आपका जो client है वो क्या करेगा वो एक tcb create करेगा और send करेगा क्या synchronize package syn package जब वो synchronize package server के पास पहुँचेगा तो server उसे resolve करेगा और क्या करेगा उसका acknowledgement package send करेगा और साथ वही अपना synchronize package send करेगा जब किसे client को उसका acknowledgement package मिल जाएगा तो वहाँ पर connection हो जाएगा stabilise बट अभी server से stabilise नहीं हुआ है तो इसके लिए क्या करेगा जो sync packet आयथा server का उससे क्या करेगा acknowledgement package विजएगा और sync packet का server को वापस और वही पर यह connection हो जाएगा जिससे दोनों के बीच में हो जाएगा connection बन जाएगा तो मैं आशर करता हुआ यह आपको समझ माँ आ गई हुए लगे लिए